यूपी में हमने लंबा दोर ऐसी सरकारों का देखा है जिनोंने कनेक्टिवीटी की चिन्ता किये बिना ही अउद्योगी करण के बड़े बड़े बयान दिये सपने दिखाए परणाम ये हुआ कि जरूरी सुविदाओं के अभाव में यहां लगे अनेक कारखानों में ताले लग गए इन परिस्थितियों में ये भी दुर्बाग्य रहा कि दिल्ली और लखलव दोनों ही स्थानों पर चाहे लखलव हो या दिल्ली दोनों ही स्थानों पर परिवार वादियों का ही दबदबा रहा सालों साल तक परिवार वादियों की यही पांटनर सी यूपी की आकांग्षाओं को कुचलती रही बरबाद करती रही भाईयों बेहनों सुल्तानपुर के सपूत और मैं बड़ी गंबीरता से कहना चाहता हूँ सुल्तानपुर के सपूत स्रीपती मिस्राजी के साथ भी तो यही हुआ था जिनका जमिनी अनुभाव और कर्म शिल्ता ही पुझी थी परिवार के दरवारियों ने उनको अपमानित किया ऐसे कर्म योगियों का अपमान यूपी के लोग कभी नहीं भुला सकते आज यूपी में डबल इंजिन के सरकार यूपी के सामान ये जनको अपना परिवार मान कर काम कर रही है यहाँ जो कार खाने लगे हैं जो मिले हैं उनको बहतर तरीके से चलाने के साथ साथ नए निवेश नए कार खानों के लिए माहोल बनाया जा रहा है अहम ये भी है कि यूपी में आज शिर्फ पांच साल की योजना नहीं बन रही बलकि इस दसक की जरुरतों को ध्यान में रखते हुए बई भव साली उत्तर प्रदेश के निर्मान के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है पुर्वी और पस्चमी डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर से उत्तर प्रदेश को पुर्वी समुद्री तर्ट और पस्चिमी समुद्री तर्ट से जोडने के पिछे यही सोच है माल गाड़ियों के लिए बने इन विशेश रास्तों से यूपी के किसानों की उपच और फैक्टरियों में बना सामान दुनिया के बाजारों तक पहुँच पाएगा इसका लाब भी हमारे किसानों, हमारे व्यापारी, हमारे कारवारी ऐसे हर छोटे मोटे साथ्यों को होने वाला है भाई और बहनों, आज इस कारकम में मैं यूपी के लोगों की कोरोना वैक्सिनेशन के लिए बहतरिन काम करने पर भी प्रसौंसा करना चाहता हूँ यूपी ने 14 करोड करोना टी के लगा कर अपने राज्य को देशी नहीं बलकि दुनिया में अगरणी भुमी का में खड़ा किया है झाल में अपने लिए भी बलकि लोगों आपने राज्य काम करना चाहता हूँ